Hey guys, तो कैसे हो आप लोग। तो आज हम बात करेंगे मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स की upcoming movie Guardians of the Galaxy volume three से रिलेटेड काफी कमाल के अपडेट के बारे में। आज हम बात करेंगे कि सैन डिएगो कॉमिक कॉन में इसकी रिलीजिंग डेट क्या अनाउंस करी गई, किस शेड्यूल पर है, और उसी के साथ बात करेंगे एक ऐसे सीन के बारे में जो कि हमें सैन डिएगो कॉमिक कॉन में दिखाया गया, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। और साथ ही साथ बात करेंगे मूवी का Villain कौन होने वाला है और उसकी एक्चुअल में स्टोरी क्या है। तो गाइस वीडियो को पूरा देखिएगा, अपडेट बहुत ही ज्यादा कमाल के हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इसकी रिलीजिंग डेट के बारे में। तो पांच मई साल दो हज़ार तेईस में ये मूवी रिलीज होने वाली है। इस मूवी की सबसे बड़ी खास बात कि कोई भी टाइटल नहीं है, सिर्फ वॉल्यूम थ्री के नाम से ये मूवी आ रही है। और ये मूवी हमें स्पेस एडवेंचर कराएगी जो कि अलग अलग प्लेनेट पे जाके गार्डियंस मदद करेंगे। थॉर लव एंड थंडर में आपने एक छोटा सा सीन तो देखा होगा कि गार्डियंस सबकी मदद करने के लिए निकले हुए हैं। तो ये स्टोरी मई से स्टार्ट होगी। और अब बात करें कि सैन डिएगो कॉमिक कॉन में जो हमें सीन दिखाया गया वो कौन सा था, उसके बारे में क्या हमें नया देखने को मिला। तो बात करते हैं सीन के बारे में। तो सबसे पहले बात करें गमोरा इस मूवी में रिटर्न हो रही है और गमोरा का जो कैरेक्टर है वो इविल टाइप का सा है, यानी कि गुस्सैल टाइप का था। वो थोड़ी सी नाराज है। रीजन क्या है आप सभी को पता है कि उसका बाप मारा गया क्योंकि वो पुरानी टाइमलाइन की है, ठीक है। बहन उसका साथ नहीं दे रही है, रेवेजर्स की लीडर बन चुकी है जो कि यांडू की टीम थी पूरी। सबसे बड़ी बात यहाँ पे कि हमारे स्टार लॉर्ड अभी भी गमोरा से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, ठीक है, और पीटर क्विल उसके पीछे अभी भी कुत्तों की तरह पड़ा हुआ है। ये सुनने में सही नहीं लगता पर ये बात सच है। अब यहाँ पर ये नहीं पीटर क्विल समझा रहा होता है गमोरा को कि हम दोनों स्टार्टिंग में क्या करते थे, कितना मैं तुमसे प्यार करता था। और उसी सीन में जस्ट पीछे ड्रैक्स और मेंटिस खड़ी होती है जो कि उसका मजाक उड़ा रहे होते हैं। तो कुछ एक फनी क्लिप इस टाइप की रिलीज करी जाती है। साथ ही साथ हमें बेबी रकून भी देखने को मिलेगा, यानी कि रॉकेट रकून, जिसकी बैक स्टोरी देखने को मिलेगी। तो ये हमें कुछ दिखने वाला है Guardians of the Galaxy volume three में। बात करी जाए इस मूवी के Villain के बारे में, हाई एवोल्यूशनरी जो कि बहुत ही कमाल का Villain है। और इस Villain की सबसे बड़ी खास बात है कि ये किसी में भी ट्रांसफॉर्म कर सकता है, यानी कि इंसानों और जानवरों के बीच में ये डी एन ए चेंज कर देता है, जिसका असर हमें Guardians of the Galaxy holiday special में देखने को जरूर मिलेगा। उसकी कुछ सेट इमेजेस भी आई थी जो कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो लिटरली ये Villain वॉल्यूम थ्री में धमाके मचाने वाला है और हॉलीडे स्पेशल इस साल ही रिलीज होने वाली है। तो मैं तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ गार्डियंस की टीम को दोबारा देखने के लिए। उसी के साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना।
And on and on we'll go.